Hey guys, welcome back to my channel. और आज के video में मैं आपको ये चटपट सा makeup बताने वाली हूँ। अगर आप ब्लू सूट पहनते हैं या कोई भी हल्का कलर पहनेंगे तो उस पर ये makeup बहुत अच्छा जाने वाला है। बहुत जल्दी होने वाला ये एक makeup है। बहुत अफोर्डेबल प्रोडक्ट से मैंने ये makeup किया है और बहुत जल्दी हो जाएगा। अगर आपको makeup करना नहीं आता है तो ये video देखने के बाद आपको एक basic makeup करना आ जाएगा, आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए बिना स्किप किए पूरा video देख लीजिएगा। तो ये चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन क्लिक कर देना, video का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। और अगर आ चुके हैं तो video लाइक ज़रूर करना, शेयर जरूर करना। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का video.
सबसे पहले हम हेयर बैंड लगा लेंगे क्योंकि हेयर बैंड लगाने से बाल फेस पर नहीं आएंगे। Then हम लिप बाम से अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर लेंगे ताकि जब हम लिपस्टिक लगाएं तो वो ड्राई और चैपी ना लगे। मैंने लिप बाम लगा लिया है। अब मैं यहाँ कॉम्पैक्ट लगाने वाली हूँ क्योंकि मुझे एक लाइट वेट makeup करना है तो मैं फाउंडेशन का पूरा बेस नहीं लेने वाली हूँ। कॉन ये लेकर थोड़ा सा कॉम्पैक्ट और ब्रश की हेल्प से मैं इसे अपने फेस पर लगा लूँगी। आप चाहे तो इसके साथ जो पफ आता है उससे भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अपने फेस को पाउडर से पूरा अच्छे से कॉम्पैक्ट कर लूँगी। अगर आप फाउंडेशन चाहे तो लगा सकते हैं या फिर बीबी क्रीम। मुझे घर पे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है तो मैंने इसलिए एक हल्का सा makeup रखने के लिए सिर्फ कॉम्पैक्ट से ही पूरे फेस को अच्छे से पाउडराइज़ कर लिया है। ज़्यादा मत लगा लीजिएगा वरना वो वाइट वाइट दिखेगा अगर आप दिन में करते हैं तो। हाथ से थोड़ा सा मैंने इसको सेट कर लिया है। अब मैं ले रही हूँ मेबलिन का यहाँ ये जो आई शेडो पैलेट है वो यहाँ से ब्राउन शेड ले रही हूँ अपनी आईब्रोज़ को फिल करने के लिए। अगर आप बिगनर हैं, स्टार्टिंग कर रहे हैं या सीख रहे हैं आईब्रो फिल करना, तो पाउडर वाला जो आता है उसी से कीजिएगा। उससे क्या है, मिस्टेक्स होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लिया है। दो आई शेडो है मेरे पास। सबसे पहले वाइट लेके मैं अपनी आंखों के ऊपर उसको लगा रही हूँ जो कि एक बेस बन जाएगा, तो वाइट आई शेडो लगा ली है। अब मैं हल्का सा पिंक लूँगी कलर और उसे मैं अपनी आईलिड पे दोनों पे लगा लूँगी। ब्लू कलर का सूट है मेरा, उस पर पिंक कलर के फ्लावर्स बने हुए हैं। सो मैं इस तरीके का पिंक कलर अपनी आई शेडो पे पूरा लगा रही हूँ, लिड पर जो है अच्छे से लगा लूँगी। आप भी कोई सा भी जो कलर है कॉन्ट्रास्ट आपके सूट का वैसा लगा सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं ब्राउन शेड ले रही हूँ, डार्क ब्राउन शेड, और उससे मैं अपनी जो आईज़ के कॉर्नर है वहाँ अच्छे से लगा लूँगी। कॉर्नर पे लगाने के बाद मैं थोड़ा सा जो मेटेलिक कलर होता है उसको आईलिड के बीच में लगा रही हूँ और जो तीनों कलर मैंने लगाए हैं उनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब यहाँ मैं आईलाइनर ले रही हूँ और आईलाइनर से मैं अपने आईलाइनर ड्रॉ कर लूँगी। आई शेडो का मैंने बहुत अच्छा ट्रिक बताया है, तीनों कलर मिक्स करके अच्छे से उंगली से ब्लेंड कर दीजिए, बहुत आसानी से आई शेडो लग जाता है। तो यहाँ मैं कैट आई बना रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि बन जाए, पर आईलाइनर में हमेशा फ़र्क रह ही जाता है। सो, मैंने यहाँ पे आईलाइनर लगा लिया है और अब लगा रही हूँ मस्कारा। मस्कारा के हमेशा मैं दो कोट लगाती हूँ, जिससे मुझे क्या है नकली आईलैशेज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है, फॉल्स आईलैशेज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सो, मैं एक बार लगा चुकी हूँ एंड सेकंड कोट भी मैं लगा रही हूँ, आप देख सकते हैं। सो, बहुत अच्छा एक फॉल्स आईलैशेज़ का लुक आता है यहाँ पर। अब मैं लगा रही हूँ काजल, क्योंकि मेरी आंखें छोटी हैं तो मैं क्या आईलाइनर भी लगाती हूँ और काजल भी लगाती हूँ, जिससे मेरी आंखें क्या है थोड़ी सी बड़ी बड़ी लगती हैं। सो यहाँ मैं अब ले रही हूँ हाइलाइटर, ये मेबलिन का वो क्रोम वाला हाइलाइटर आता है, वो है मोल्टन गोल्ड। तो मैं हल्का सा इसको लगाऊंगी, हल्का सा, क्योंकि अगर डे में भी makeup करते हैं तो ज़्यादा चमक ना लगे फेस पे, तो हल्का हल्का सा जो भी हमारे पॉइंट्स होते हैं फेस के उभरे हुए उन पर लगा लूँगी मैं। अब यहाँ मैं ब्लू हेवन की लिपस्टिक ले रही हूँ in the shade two. Link सारे प्रोडक्ट के आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएंगे, चेकआउट कर लेना। सो, ये एक अफोर्डेबल लिपस्टिक है। अगर लिक्विड लिपस्टिक आप देख रहे हैं तो सेल में आपको सेवेंटी रुपीज़ तक ये मिल जाती है। और ब्लू हेवन खुद भी एक बहुत अच्छा ब्रांड है, तो अगर ट्राई करना चाहते हो तो करना। बहुत अच्छा रेड कलर का ये शेड है, आप देख सकते हैं कितना सुंदर आया है ये शेड। तो मैंने यहाँ पे अब सिंदूर लगा लिया और एक बिंदी, और चलिए फाइनल लुक देखते हैं कि क्या आया है।
So this is my final look and you can see कैसा लग रहा है ये। ब्लू uh, कलर के साथ अगर आप ऐसा makeup करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। और बहुत सिंपल सा मैंने makeup बताया आपको, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है इसे करना। सो, बहुत झटपट सा makeup है ये। So this is the final outcome. अगर आप makeup करते हैं कुछ इस तरीके से जैसे मैंने बताया है तो ये फाइनल आउटकम आपके सामने आएगा। और you look at this, कितना सुंदर ये makeup आया है पूरा। ये बहुत ईजी भी हो गया है और बहुत ही कम अफोर्डेबल प्रोडक्ट से मैंने आपको एक इतना सुंदर makeup बता दिया है। आई शेडो पे बहुत सुंदर लग रहा है। सो video पसंद आया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि video कैसा लगा। Instagram पे भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ जो रील्स डालती हूँ जो डालती हूँ वो आप देख सकेंगे वहाँ पे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप अपने अपनों तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ध्यान रखें। बाय।